दोस्तों व्हाट्सएप का नया अपडेट आ चुका है, इसमें कुछ नए फीचर्स जोड़ दिए गए हैं जो कि काफ़ी यूज़फुल हैं और कमाल के हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, लास्ट तक बने रहना, तभी जाकर आपको सारी बातें समझ में आएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले व्हाट्सएप में जाएंगे। यहाँ देखिए सबसे ऊपर थ्री डॉट दिया है, इस पर क्लिक करेंगे, सेटिंग्स में जाएंगे, अकाउंट में जाएंगे, प्राइवेसी में जाएंगे। अब यहाँ पे बात को समझिएगा, यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, last seen, profile photo, about, status. दोस्तों पहले क्या होता था, लास्ट सीन आप जब भी हाइड करते थे तो सभी के लिए हाइड हो जाता था। मतलब मान लीजिए तीस कॉन्टैक्ट आपके व्हाट्सअप वाले हैं तो तीसों को लास्ट सीन शो नहीं होता था। लेकिन इस नए फीचर्स की वजह से अब आप मान लीजिए तीस में से चार लोगों को अपना लास्ट सीन आप दिखाना नहीं चाहते हो तो इस नए फीचर्स की मदद से आप ऐसा कर सकते हो, अपना लास्ट सीन उन चार लोगों से छिपा सकते हो। इसके लिए क्या करेंगे, लास्ट सीन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए एवरीवन, एवरीवन का मतलब सभी को आप अपना लास्ट सीन दिखाना चाहते हो। माय कॉन्टैक्ट मतलब आपके जितने भी व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट हैं, मान लीजिए तीस हैं तो तीस को शो होगा, बाकी अदर किसी को शो नहीं होगा। लेकिन माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट पे जब आप आते हो, इस पर क्लिक करते हो, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है कि जिन लोगों से आप अपना लास्ट सीन छिपाना चाहते हो उनको आप सेलेक्ट करके ओके कर दो। तो यहाँ सर्च करते हैं, मान लीजिए अन्नू ओल्ड जियो को मैं अपना लास्ट सीन दिखाना नहीं चाहता हूँ, तो इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से ओके कर दूँगा। अब आप देखिए यहाँ पे आ गया वन कॉन्टैक्ट एक्सक्लूडेड, मतलब अब अन्नू को मेरा लास्ट सीन शो नहीं होगा। इसी तरह प्रोफाइल फ़ोटो भी है, मान लीजिए प्रोफाइल फ़ोटो आप कुछ लोगों से छिपाना चाहते हो तो इसके लिए क्या करेंगे, माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट में जाएंगे और उसी तरह सेलेक्ट करके ओके कर देंगे। यहाँ पर भी मैं अन्नू को सेलेक्ट करके ओके कर देता हूँ। मैं इसको अपना प्रोफाइल फ़ोटो डीपी दिखाना नहीं चाहता हूँ, तो मैं इसको यहाँ सेलेक्ट करूँगा और ओके कर दूँगा। अब यहाँ पे देखिए वन कॉन्टैक्ट एक्सक्लूडेड आ गया, मतलब अन्नू को ना मेरा लास्ट सीन शो होगा ना प्रोफाइल फ़ोटो। इसी तरह अबाउट में भी है, अबाउट में भी मैं वही काम करूँगा, सेलेक्ट करके ओके कर दूंगा। अब आ जाइए स्टेटस में, इसको क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए status by default my contact save है, मतलब आप जो भी स्टेटस लगाओगे तो आपके तीस कॉन्टैक्ट अगर सेव हैं आपके मोबाइल में व्हाट्सअप वाले, तो उन तीसों को आपका स्टेटस शो होगा। लेकिन उन तीस में मान लीजिए कि दो या चार ऐसे लोग हैं जिसको आप अपना स्टेटस दिखाना नहीं चाहते हो तो उसके लिए आप माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करोगे। ये ऑप्शन आएगा, उन कॉन्टैक्ट को आप सेलेक्ट करना, यहाँ से ओके कर देना। अब आ जाइए ओनली शेयर विथ। इसका मतलब ये हुआ कि 30 व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट आपके मोबाइल में हैं, उनमें से सिर्फ 4 लोगों को ही आप अपना स्टेटस दिखाना चाहते हो, बाकी 26 से छिपाना चाहते हो। तो उसके लिए आप ओनली शेयर विथ सेलेक्ट करोगे, यहाँ से उन 4 कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करके ओके कर दोगे, बस उन्हीं 4 लोगों को आपका स्टेटस शो होगा। दोस्तों स्टेटस प्राइवेसी के बारे में मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, एंड स्क्रीन में भी दे दूंगा, आप जाकर वहां से देख लेना, पूरा डिटेल दिया हुआ है। तो चलिए ये तो हो गया। अब हम चलिए चेक करते हैं कि मेरा प्रोफाइल फ़ोटो और लास्ट सीन और अबाउट शो कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए हम व्हाट्सअप दूसरा ओपन करेंगे, अन्नू जियो ओल्ड वाला। अब यहाँ पे देखिए अन्नू ओल्ड जियो, इस पर हमने अपना प्राइवेसी डाला है। तो इस पर मैं एक पहले मैसेज करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये मैंने मैसेज कर दिया, वहाँ पे ऊपर में दिखिएगा, देखिए ये आ गया नोटिफिकेशन। अब मैं इसको ओपन करता हूँ, यहाँ पे देखिए ना हमारा लास्ट सीन शो हो रहा है और ना profile photo, online status show हो रहा है, वो भी हाइड हो जाएगा अभी। देखा। तो होप you guys आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, उस पर comment करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। Thank you.